में बात की इंटरणेशनल मार्किट्स की जो कि आज पॉस्लि संकेत दे रहे हैं बात मि डेरिवेटिव डेटा की मार्केट सेंटिमेंट की और FIS की जो रुजहान रहा कल कैश मार्केट में डेरिवेटिस में वो काफी स्ट्रॉंग रहा था लेकिन एक और फैक्टर है जो कि आज मार्केट को ड्राइव करेगा वो है अर्निंग्स का विरें कल मार्केट टोजिंग के बाद तीन क्रूशल अर इस लिस्ट में आप और बहुत सारे सी कंपने आड कर सकते हैं जहां पर वीक पर्फोर्मेंस की उमीद थी लेकिन एक अच्छे नंबर इन कंपनियों ने पोस्ट किये तो ओवर आल जो अब तक का अनिंग सीजन रहा है वो उतना खराब भी नहीं रहा है इंफाक्ट वर्ट पॉस्टिफ साइडरा है बिल्कुल और एक चीज आए थी मिलता हो दिपाली चाह वो टारा स्टील हो चाह वो गेल हो सबसे बड़ी चीज क्या है मिन दीजों पर देखिए दो चीज है मता हुगा मैं यह तीन स्टॉक्स इंडेक्स के लिए प्रेशर पॉंट थे बिलीफ मि और बारी किसे समझते हैं इंफे अंचल में जाथ नियूजरों से हैं भी अंचल आइटिंक जैसे कि मैं कहा रहा हूँ न कि प्रेशर पॉंट मार्केट से रिलीज हो रहे हैं धीरी धीरे और भवान करेकल SBI ने कुछ ठीठा कर दिया तो वाकिए अच्छा हो जाएगा लेक यह Q2 Q3 में जबाव देखने को मिला था घरेलू वाल्यूमस वे और यॉरप से भी उसके बरिक्स Q4 में आके YY बिस्स में वाल्यूमस बढ़ना अपने आप में इंडिकेट कर रहा था कि कही ना कहीं जो डिमांड की बात की जा रही थी वो वापस से रिकावर हो रही है इसे रिलाइजेशन से प्रिशर आया अधर्वाइस घरेलू कारोबार अभी भी टाटा स्टील का काफी साउंड कावं कर रहा था Q4 नंबर्स घरेलू फ्रंट पे अच्छे रहे हैं उसके साथ साथ अगर देखे तो एक अच्छी बात होती है गाइडेंस नॉमली जब भी क इस बात पर की बहुत जादा सबकी नजरे थी इस बात पर टिकीवी की बिड़र जो है UK कारोबार के लिए उनकी अनॉंसमेंट होगी नतीजों के साथ साथी लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ उन्होंने साफता और पे गा कि अभी बिड़र फाइनलाइज नहीं है और किसी भी पेचे आए हो जिस तरह सेंचल ने कहा भी की डॉमेस्टिक बिजनस जो है वो मुनाफर में लौटा है यह बड़ा ट्रिगर और यही एक कुशल फैक्टर था भी जिसमें मार्केट वाच कर भी रहा था कि तो UK एसेट की सेल को लेकर किया कॉमेंटरी आती है मैंजमेंट के परफॉर्म करता है उन दोनी पैरामीटर पर देखे तो नमबस को देफिनेटली थम्स अप मलता है लेकिन मैंजमेंट कॉमेंट कॉमेंट भी सुन लेते हैं मिस्टर कॉषिक चैटर जी का कहना है इंपोस्ट अरिंग को भी देख लेते हैं अरिक लुlike मिड़स्ग झी प्रफॉर्टे कर अलाद कॉमेंट आड को चाल है we are going to talk and work with the but a des to address the pension issue potentially to even separate it that's all that is been said so and I said there is a there are ways in which this can be done under the regulatory framework in the UK now each of the bit as when we come to know that who's looking at what it has to be a तो देखिए टारा स्टील के नतीज अच्छे रहे, और लाज देखिए सिर्फ प्राइस उमच जाएगा, आज का पांस साथ आर्ट रुप का प्राइस का मुमेंट वो ऐसा नहीं है कि दोशाट सातरा के पूरी कहानी तै कर देगा, ठारा स्टील एक प्रेशर पॉइंट बन स अब एक्जेक्री इस बार के नतीजे में, फूली एर के नतीजे में एक्जेक्री नजर क्या है, और स्पेशली इंडिन ओपरेशन्स कैसे रहे हैं उनके, देखिए वहरें दो जो मिड्ली इस गये थे वापस से अब भारत आते हैं भारत पे जाला बरोसा बढ़ता हो दिख लेकिन आप कई ना कहीं वहां रिवाईवर आता हुआ दिख रहा है, इसके अलावा तीन बड़े सेग्मेंट्स, इंफ्रा, पावर और आईटी, तीनों की परफॉर्मेंस इस बारी बहतरीन रही, इंफ्रा में करीब 20% की आएक उस ग्रोथ देखने को मिली, तो वहीं आपस से फोकस बड़ा, Q4 में आडर इंफ्लो जो था, वो अनुमान से बहतर रहा, वो अपने आप में एक बड़ा ट्रिगर है, क्योंकि काफी स्कॉर्टर्स के एक चलगिश परफॉर्मेंस गिर रही थी, उसके बाद एक अच्छा ओडर इंफ्लो Q4 में पोस्ट करना, वो कंपनी के लिए बड़ा ट्रिगर होगा, और साथ ही साथ, FY17 की जो खुल ओडर बुक है, वो ऐसा कंपनी के मैनेजमेंट ने काई कि 15% बड़ेगी, तो यहां से एक रिकावरी देखने को मिलेगी, एक अप्टिक ही देखने को मिलेगा ओडर बुक में, और कंपनी के लिए, और इंफ्लो सबसे बहत एहम चीज होती है, और कहिना कि उसमें अप्टिक, ओवराल नतीजो को इंप्रूफ करता हो, दिखाएगा। The private sector, as you all know, are going through very stressful time, people who spend on a public-private partnership, whether for airports, whether for ports, or for roads, have all now challenging time, so the 25 to 30 percent of the order we used to get from private sector, no longer is possible now from infrastructure, So the entire burden of expenditure is on government. So